वैभव muni जी तथा उपस्थित धर्म प्रेमी बंधुओं, माताओं तथा बहनों, आप सभी का प्रातः काल की इस धर्म सभा में हार्दिक हार्दिक स्वागत करता हूँ। आप सभी के उज्जवल भविष्य की मंगल कामना करता हूँ। धर्म और कर्म की चर्चा, पुण्य और धर्म की चर्चा, या जिन शासन के मूलभूत अध्यात्म की चर्चा, या सम्यक्त्व या मिथ्यात्व की चर्चा, कहीं से भी हम समेट लें इसको, कहीं से भी लेकर के आ जाए। फिलहाल हम समायिक की चर्चा भी कर रहे हैं, समायिक में सब कुछ आता है। वे सौभाग्यशाली होते हैं जिनको भक्ति रास आती है। रास का मतलब जिनको भक्ति में रस आता है। कई लोग तो रास उसको समझते हैं कि जो हमको फबती है, हमारे पक्ष में जाती है। रास के दो अर्थ निकलते हैं, एक स्वार्थ का भी निकलता है और एक आनंद का निकलता है। नहीं तो तुम लोग कहते ना, ये नग मुझे रास आने लग गया है ना, जो तुम पत्थर पुत्थर पहनते हो या कोई टोटका अपनाते हो, उसके लिए आप कहते हो ये टोटका मुझे रास आ रहा है। रास यानी जो भी मैं चाह रहा हूं वो हो रहा है। यह है स्वार्थ का रिश्ता। और एक रिश्ता है रस का, मुझे रस आ रहा है, रस यानी आनंद आ रहा है, तेरी भक्ति में मस्ती आ रही है, और इस मस्ती के लिए कोई भी मुझे कीमत चुकानी पड़े तो उस कीमत को चुकाने को मैं तैयार हूं। मैं जिंदगी की बाजी लगाने को भी तैयार हूं। जब रस आने लगता है तो मस्तिष्क की भूमिका गौण हो जाती है, हृदय की भूमिका सक्रिय हो जाती है।
जब श्रद्धा प्रकट होती है, पुनः रिपीट कर देता हूं, समायिक के तीन रूप हैं, श्रद्धा की समायिक, श्रुत की समायिक और चरित्र की समायिक। समायिक का जन्म श्रद्धा से होता है। फिर श्रद्धा जहां प्रकट हुई है जिस परंपरा में, उस परंपरा के अनुसार समायिक की जाती है। उस परंपरा का अपना कोई विधि और विधान है, तौर और तरीका है, वो श्रुत की समायिक है। लेकिन जब इसका एंड आता है, आखिरी एक चरम स्थिति आती है जिसका संबंध है चरित्र से, आचरण से, वो समायिक की एक उत्कृष्ट स्थिति है। उसी को हमारे यहाँ सामायिक चरित्र कहते हैं। हम तो उस चरित्र को शुरू में ही समझने लग जाते हैं, लेकिन क्योंकि चरित्र 5 है, किसी ने 25 बोल का थोकड़ा पड़ा हो, तो सबसे पहला चरित्र सामायिक चरित्र ही है। लेकिन इसका जन्म हमेशा श्रद्धा से होता है। और ये मैंने कल भी बताया था, परसों भी बताया था कि श्रद्धा का उदय कब होता है? जब मोहनीय कर्म कमजोर पड़ता है। हाँ, जब स्वार्थ कमजोर पड़ता है। मोहनीय कर्म का मतलब है स्वार्थ, मतलब परस्थी, सेल्फिशनेस। क्योंकि सेल्फिशनेस जो है वो हमारे माइंड की उपज है। हमारे पास दो शक्तियां हैं, एक दिमागी शक्ति है और एक हृदय की शक्ति है। और आप आश्चर्य मानोगे, दिमाग से आप कभी भी शैतान हो सकते हो, लेकिन दिल से कभी आप शैतान नहीं हो सकते। दिल किसी को शैतान बना ही नहीं सकता। इसलिए दिल और दिमाग, ये दो बातें।
मैंने एक जगह पढ़ा था, धर्म स्थान के अंदर ही, जयपुर का लाल भवन है, वहां जब हमारा चतुर्मास के बाद विचरण हो रहा था तो लाल भवन में जाना हुआ था, तो ऊपर चढ़ के प्रवचन हॉल था, तो जहां ऊपर चढ़ते हैं तो जीना है, तो वहां पर एक प्लेट लगी हुई थी, उसके ऊपर लिखा हुआ था। तब समझा मैं कि यार मामला ये है क्या। वहां एक चीज लिखी हुई थी कि कृपया प्रवचन में जाने वाले अपनी बुद्धि को वहीं उतार कर जाएं जहां पर जूते उतारे हैं। तो मैं सोचा यार कमाल है यार, ये मामला क्या है। और है भी बड़ी गजब की बात, क्योंकि बुद्धि हमेशा संसार की होती है, बुद्धि हमेशा धन के बारे में सोचती है, पद के बारे में सोचती है, सम्मान के बारे में सोचती है, कुछ मिल जाए इसके बारे में सोचती है। ये दिमाग का काम यही है, इसको हम दिमागी कसरत कहते हैं। दिमागी कसरत होती है, दिल की इबादत होती है। इबादत के काम दिल आता है और कसरत के काम, ये जितने भी दुनिया में षड्यंत्र रचे जाते हैं वो सब खोपड़ी से रचे जाते हैं। हाँ, इसलिए बार बार कहा गया है ये खोपड़ी को झुकाओ, ये ऐसे नहीं कहा है। और ऐसी बात नहीं कि खोपड़ी झुकती नहीं, ये मतलब के लिए कई बार झुकती है, अपनी खुदगर्जी के लिए कई बार झुकती है, लेकिन जब भक्ति में झुकती है ना, फिर ये कभी उठती नहीं है। और आपने देखा होगा इस माथे पर जो तिलक लगाने की परंपरा वो ऐसे नहीं है, कोई वजह है उसकी। आज के जमाने की तो मैं नहीं कहता, लेकिन पहले जो विवाहित स्त्री होती थी, जिसका विवाह हो गया है, वो पहले अपनी मांग में सिंदूर भरा करती थी।
और वो सिंदूर का मतलब तो आप जानते होंगे कि जिस महिला की मांग में सिंदूर भरा होता था, एक बात कहने की नहीं होती थी, ये बात प्रकट हो जाती थी, ये शादीशुदा है, इसका मालिक है कोई, इसका विवाह हो चुका है, ये किसी की हो चुकी। मांग का सिंदूर उसके सौभाग्य का प्रतीक था, उसके जीवन साथी का प्रतीक था, उसके पति का प्रतीक था। तो महिलाओं ने तो मांग भर के अपने सौभाग्य का जिक्र सबके सामने किया, लेकिन कहते कि आदमी का कैसे पता चले? तो तब कहते हैं कि आदमी जब माथे पर तिलक लगाता था तो तिलक इस बात का प्रतीक था कि ये किसी को मानता है, ये दिमाग किसी को दिया हुआ है, ये माथा किसी को सौंपा हुआ है। ये तिलक बहुत बड़ी भूमिका निभाता था, क्योंकि पहले तिलक भक्त लोग लगाते थे। आज भी हमारी मंदिर मार्गी परंपरा में तिलक लगाया जाता है। यहां पर भी जब Jaap शुरू होता है तो तिलक लगा देते हैं। तिलक कहीं ना कहीं उसके सम्मान का प्रतीक है। लेकिन जो भक्त के माथे पे तिलक लगता है उसका मतलब ये था कि है परमात्मा। और वैसे योग शास्त्र में देखा जाए तो इसको हम आज्ञा चक्र बोलते हैं। ये जो माथा है इसको क्या बोलते हैं हम? आज्ञा चक्र बोलते हैं। जब हम ध्यान पद्धति में जाते हैं या योग पद्धति में जाते हैं या प्राणायाम की पद्धति में जाते हैं, तो इसको जब चक्रों की चर्चा चलती है तो ये आज्ञा चक्र है। आज्ञा चक्र का मतलब यह है कि इस पे तिलक लगाने का मतलब है कि ये चक्र अब परमात्मा की आज्ञा में रहेगा। अब जैसा वो कहेंगे वैसा ही करूंगा, जैसा मेरा परमात्मा बोलेगा वैसा ही चलूंगा, मेरा परमात्मा जिस रास्ते पर चला है उस रास्ते पर चलूंगा। यानी इस मस्तिष्क की कंट्रोलिंग पावर मोहनीय कर्म के अंदर नहीं है, अरिहंत परमात्मा के पास रहेगी या भगवान के पास रहेगी। ये चीज है। ये माथे की तिलक का भी प्रतीक है तो मुख की मुखवस्त्रिका का भी प्रतीक है। हर चीज प्रतीक चुने गए हैं, पर लेकिन आदमियों ने बड़े बड़े ढंग से इजाद किए हैं। कहीं पर नारियल भी चढ़ाया जाता है, तो नारियल क्यों चढ़ाया जाने लगा मालूम है तुमका? इसका लॉजिक देखा आपने कभी? ये नारियल किन लोगों ने चढ़ाना शुरू कर दिया? ये नारियल उन लोगों ने चढ़ाना शुरू कर दिया कि यार कुछ ऐसा किया जाए हमारी खोपड़ी भी चढ़ जाए और खोपड़ी बच भी जाए। क्या बोला मैंने? खोपड़ी चढ़ भी जाए और अपनी खोपड़ी बच भी जाए। तो खोपरा चुन लिया, खोपरा, उसका नाम भी वही रखा हुआ है। नारियल को क्या बोलते हैं? खोपरा भी तो बोलते हैं ना, खोपरा यानी खोपड़ा। तो आदमी बड़ा चालाक है जी, ये आदमी बहुत चालू चीज है जी। उसने सोचा कि यार कुछ ऐसा रास्ता निकालो, क्योंकि वहां लिखा था कि खोपड़ी चढ़ा दो। खोपड़ी यानी इसको हम समर्पण कहते हैं, और इसी को हमारे यहां महामंत्र नवकार के अंदर नमस्कार भी बोलते हैं। नमस्कार यानी सिर झुकाना, सिर झुकाना यानी नमना, नमना यानी झुकना, झुकना यानी समर्पण कर देना। समर्पण करने का मतलब अपनी खोपड़ी नहीं चलाना, अपनी खोपड़ी का इस्तेमाल नहीं करना। और खोपड़ी के इस्तेमाल का मतलब कुछ और मत समझ लेना। खोपड़ी का मतलब है कि अपने अहंकार, अपना स्वार्थ का इस्तेमाल नहीं करना, अपने कषायों का, विषयों का ज्यादा सेवन नहीं करना, उस पर कंट्रोल करना, मर्यादा बांधना। तो उसी चीज को लेकर के आप ये देखिए, हमारा जो जैन धर्म कहूं या जिन शासन कहूं, जैन धर्म कहना तो ठीक नहीं है, जिन शासन कहूं, ये विजेताओं का धर्म है, ये हारे हुए लोगों का धर्म नहीं है। विजेता उनको कहते हैं जिसने अपने आप को जीत लिया है, और अपने आप को वही जीत सकता है जो मन का गुलाम नहीं है। और जो मन का गुलाम नहीं है वो इंद्रियों का गुलाम हो ही नहीं सकता। एक जिए जिए पंच, पंच जिए जिए दस। ये भगवान महावीर का संदेश। जिसने एक को जीत लिया उसने पांच को जीत लिया, जिसने पांच को जीत लिया उसने दसों को जीत लिया, और जिसने दसों को जीत लिया उसने अपने आप को जीत लिया, जिसने अपने आप को जीत लिया उसने कर्मों को जीत लिया। ये एक जीतने की परंपरा है, और जीतता वही है जो स्वार्थी नहीं है। स्वार्थी कहीं पर भी झुक सकता है, अपनी गरज में कहीं भी झुक सकता है। तो आपको ये मैं बतला रहा हूं, इस खोपड़ी और मैं कहूं क्या आपको, संप्रदाय का जन्म स्थली कोई है तो ये हमारी खोपड़ी है। ये जितनी भी संप्रदाय बनी है ना, किसकी वजह से? इस खोपड़ी की वजह से बनी है। माइंड, ये बहुत बड़ा गेम चलता है। और मैंने एक वो भी बोलता आया हूं कि हमारा जो मन है वो कहीं ना कहीं मोहनीय कर्म के लिए काम करता है। मैत्री भाव जो है वो हृदय से उपजता है। और जब क्योंकि देने की भाषा जो जानता है वो कहीं ना कहीं दिल है, जो लेन देन की भाषा जानता है वो दिमाग है। ऐसी बात कि तुम देते नहीं हो, देते हो, लेकिन देते हो जब ये सोच करके देते हो कि यहां मैं इतना इन्वेस्ट करूंगा तो मुझे इतना प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट सोच करके इन्वेस्ट करते हो आप, तो वो स्वार्थ है कि मैं इतना इन्वेस्ट करूंगा तो इतना प्रॉफिट आएगा। ये है माइंड। हमारा जो दिमाग है वो गणित की भाषा जानता है, मैथमेटिक्स की भाषा जानता है, लाभ हानि की भाषा जानता है, नफा नुकसान जानता है, लेकिन उस नफे नुकसान का कनेक्शन केवल स्वयं से है, दूसरे के बारे में नहीं सोचता। वो अगर दया भी करता है तो ये सोच के अगर दया करता है कि शायद इसमें मेरा भला है, तो कहते कि अगर हिसाब किताब से तुम कुछ भी करोगे वो संसार के कोटे में आ जाएगा, और जब तुम बेहिसाब कुछ करोगे तो वो परमात्मा के कोटे में चला जाएगा। इसलिए जो हमारे यहां पर बोसरामी की जो परंपरा चली समाज के अंदर, इसको मैं थोड़ा सा क्लियर कर दूं तो ज्यादा अच्छा रहेगा। बोसरामी, बोसरामी का मतलब क्या जानते हो आप? मोटा सा अर्थ बताओ। बोसरामी यानी छोड़ना है, बोसरामी। इस बोसरामी का मेथड इतना अपार है, क्योंकि आप देखो, समाय करने के लिए आप घर छोड़ के आए, राइट? और आपको मैं बतलाऊं, समायिक की अगर मैं एक छोटी सी परिभाषा करूं सामायिक का मतलब है 48 मिनट के लिए घर से दूर रहना। मोटी परिभाषा, घर से दूर रहना। और घर से दूर रहने का मतलब जानते हो? 48 मिनट के लिए मन से दूर रहना, मन से दूर रहना। मन से दूर रहने का मतलब संसार से दूर रहना। संसार से दूर रहने का मतलब स्वार्थ से दूर रहना, तिकड़मबाजियों से दूर रहना, हर रिश्तों से दूर रहना। यहां तक कि समय की तो वो स्थिति आ जाती है जिसको यहां पर हमारे यहां एक शब्द दिया है कायोत्सर्ग, यानी अपने काया से भी संपर्क काट लेना। जब समायिक परम पराकाष्ठा पर पहुंचती है तो हम अपने शरीर को भी भूल जाते हैं, आहार को भी भूल जाते हैं, विचार को भी भूल जाते हैं, अपने में खो जाते हैं, इतने तल्लीन हो जाते हैं कि हमें समय का भी पता नहीं चलता है। ये संपर्क जब कटता है तब जाकर के ये विशेषता प्राप्त होती है। तो बोसरामी, बोसरामी का मतलब है छोड़ना। सच बोलो, ये बोसरामी अगर आपके सिर पर बोझ हो और आप सफर कर रहे हो और बोझ ज्यादा है, पसीना आ रहा है, शरीर हाँफ रहा है, सांस हाँफ रहे हैं, आगे एक छायादार वृक्ष मिला, छाया में रुक गए, फिर क्या करते हो आप? अपने उस बोझ को उतार देते हो। उतारने के बाद तुम्हें क्या लगता है? राहत मिलती है ना? ओह चलो यार थोड़ी देर विश्राम करते हैं। और वो विश्राम कब मिला? जब वो बोझ आपने उतार दिया। तो समाय करते वक्त बोझ रहता या नहीं रहता, बताओ? बोसरामी का मतलब तुम्हें समायिक में घर की याद आती है? आती तो होगी यार। दुकान की याद आती है? बोल तो दो। अभी दुकान तो नहीं बोसराई ना आपने, घर नहीं बोसराया ना आपने, क्योंकि दुकान की याद आती है, दुकान नहीं बोसराया तभी तो आपका ध्यान बार बार घड़ी की ओर, यार महाराज जी ने टाइम फालतू ले लिया। ये तो हमें भी तुमसे अच्छी तो समायिक मैं करता हूं कि तुम्हें मैं जल्दी बोसरा देता हूं। उनका जाओ बाबा तुम अपने अपने काम में जाओ या अपना अपना धंधा में लगो यार, हमें बोसरा, हम ही बोसरा देते हैं। और आप लोग कहते हैं गुरु महाराज जितनी जल्दी बोसरा दोगे उतने तुम फायदे में रहोगे।
क्योंकि हमें ये पता लग जाए कि महाराज जी इतनी देर के बाद बोसरा देगा। वो ठीक है भैया, हम बोसरा देते हैं, लेकिन एक बात ये कहना चाहता हूं कि जब तक बोसराओगे नहीं तब तक शांति नहीं मिलेगी। आप ये नियम और भी आगे बढ़ना जरा। किसी ने आपको गाली दी, उस गाली को बोसरा करके समाय करते हो आप कभी? किसी ने गाली दी, किसी ने बुरा किया आपके साथ, तो कभी कभी तो समायिक में जितनी भी लोगों ने बुरा किया है उनके चेहरे सामने आने लग जाते हैं। तो सामने इसलिए आए हैं ना कि अभी हमने उनको बोसराया नहीं है, अभी उनको हमने छोड़ा नहीं है। किसी ने गाली दी, वो गाली याद आने लग गई, बोसराई नहीं है। और ये सिलसिला बहुत दूर तक चलता है मेरे बंधुओं, यहां तक कि आप समाज में दान देते हो, दान देकर के भी बोसराया नहीं। कभी कभी तो अपना दान की याद दिलाने के लिए बोलो पत्थरों पर, और वो दान बोसराया आपने या नहीं? वो बोसराया नहीं। जिसकी याद आए आपने बोसराया नहीं। ये बोसराने की जो परंपरा है, इस बोसरामी की जो परंपरा है, इसकी गहराई में जाओ आप, ये देखिए कितनी गजब की बात की। अगर जो बंदा सही समायिक करता है ना, उसके घर में कभी टेंशन आ ही नहीं सकती। जो समायिक का महत्व जानता है उसको हाई ब्लड प्रेशर हो ही नहीं सकता, उसको ब्रेन हेमरेज हो ही नहीं सकता, उसको शुगर की बीमारी हो ही नहीं सकती। ये जो टेंशन से आती है, क्योंकि हम अपने ऊपर बोझ लेकर के बैठे हैं, उसने वो किया, उसने वो किया, उसने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी, उसने मुझे बर्बाद कर दिया, उन सब बातों को, बुरी बुरी भी बातों को आप अपने अंदर समेट करके रखते हो, बोसराते नहीं हो। और समायिक वो पद्धति है कि बुरे को भूलना सीखने की कला सिखाती है ये हमको समायिक। हमेशा तरोताजा रखती है ये समायिक, बोझ नहीं रखती है। पता नहीं कितना बोझ लेकर के आप चलते रहते हो। आप कहो कि घर की बात, ये घर में टेंशन। अब बोलो, अगर आपने अपनी लड़की की शादी कर दी, शादी का मतलब है लड़की को बोलो बोलो बोसरा दिया। हाँ सच बोल रहा हूं मैं तुमको।
जब आपने अपनी लड़की को बोसरा ही दिया, ए जी बेटा तेरी सासू कैसी है, तुझे तंग तो नहीं करती ज्यादा, ए तेरी ननद तुझे ज्यादा तंग तो नहीं करे ना, तू बता दिए। अरे भाई बोसरा दी, खत्म कर बात को। जब लड़की को भेजने के बावजूद भी अगर आपके हर रोज इतने फोन आ रहे हैं और उनकी निजी जिंदगी में दखलंदाजी चल रही है, आपकी लड़की सुखी रहने वाली है, दुखी रहने वाली है? अभी बोसराया नहीं है। और रही लड़के की बात, हाँ ये भी सुन लो, लड़के की अगर शादी कर दी तो लड़का भी बोसरा दिया। हाँ यार, किसी के साथ शादी करिए, उसको दे दिया ना आपने, अपना लड़का सौंप दिया ना अपनी उसकी बहू को, जो उसकी शादी होकर के आई है। कभी आया तुम्हारे मन में कि बस अब तू इसका है? और आपको गहरी बात और बता देता हूं, अगर कोई शादीशुदा, चाहे पति है चाहे पत्नी है, अगर वो दीक्षा लेने के भाव आता है, उस वक्त उसके मां बाप से आज्ञा नहीं ली जाती। अगर पति दीक्षा ले रहा है तो उसकी पत्नी की आज्ञा चलती है, उसके मां बाप की आज्ञा नहीं चलती। अगर पत्नी दीक्षा ले रही है तो उसके पति की आज्ञा चलती है। तो इसलिए आप ये देखिए कि जिंदगी में आप समायिक तो करते हो, लेकिन बोसराया कुछ नहीं, हर चीज पर अपना कब्जा बरकरार रखा हुआ है। बहू के आते ही अगर सासू सोच ले कि नहीं ये तेरा लड़का, अब ये मेरा लड़का तेरा हो चुका है, और लड़के को तुम ये कह दो, मैं तो कभी कभी कहता हूं इस बात को कि आज के घर का संतुलन जो बिगड़ा है, कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ कहां पर हुई है। हो सकता है मेरी बात तुम्हें समझ में ना आए, लेकिन ये बात मैं कहता हूं, अगर कोई लड़की ब्याह करके आई है तो उस लड़की को मैं यही कहता हूं कि तू अपने मां बाप को भूल जा, तेरे असली मां बाप यही हैं, क्योंकि तूने जन्म इनके लिए लिया था। और यह है पक्की बात। और ये तो तुम लोग भी मानते हो कि लड़की पराया पराया धन है, दूसरे की अमानत है, ये तुम मानते हो, दूसरे की अमानत है। तो भैया लड़का भी दूसरे की अमानत है।
आजकल तो वो भी बोलते हैं ना, इंग्लिश में बड़े अच्छे अच्छे शब्द आते हैं। दामाद को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, क्या बोलते हैं? सन इन लॉ, कानूनी बेटा, थारो नहीं उसका है। सन इन लॉ किसका? भाई दामाद तुम किसके बने? उनके बने। तो ये जो बात है कि जहां अधिकार की भावना कम हो जाती है वहां सुख आना शुरू हो जाता है, और जहां अधिकार है, और अधिकार कहां रहेगा? जहां अहंकार है। अहंकार जहां है वहां अधिकार की भावना रहती है कि ये मेरा है, मेरा। और सामायिक सबसे पहले इसी पर चोट करती है, ये मेरा शब्द निकाल तू यहां से। अरे ये शरीर भी तेरा नहीं है, ये शरीर भी आयुष्य कर्म का है। हाँ, ये भी मैं बतला देता हूं, ये शरीर हमारा नहीं है। ये शरीर किसका है? 8 कर्मों के अंदर एक कर्म है जिसका नाम आयुष्य कर्म है। ये आयुष्य कर्म का शरीर है, ये हमारा नहीं है, तुम्हारा नहीं, किसी बाप का नहीं है, किसी मां का नहीं है। ये शरीर आयुष कर्म का है। अगर तुम गहराई में जाओ, गहराई में जाओ, वैसे तो 8 कर्म हैं, लेकिन 8 कर्मों के अंदर केवल 2 ही कर्म महत्वपूर्ण है, बस 2 ही कर्म महत्वपूर्ण है। क्योंकि हमने 8 कर्मों को 2 भागों में डिवाइड किया, घाती कर्म और अघाती कर्म। ज्ञानावरणीय, दर्शनावरणीय, अंतराय और मोहनीय, इनको हमने घाती कर्म कहा। नाम कर्म, गोत्र कर्म, वेदनीय कर्म और आयुष्य कर्म, इनको हमने अघाती कर्म कहा। क्योंकि अब देखना, घाती कर्म वो है जिनका संबंध डायरेक्ट आत्मा के साथ है, और अघाती कर्म उनको कहते हैं जिनका डायरेक्ट संबंध शरीर के साथ है। 4 कर्म शरीर से जुड़े हुए हैं और 4 कर्म आत्मा से जुड़े हुए हैं, और जो आत्मा से जुड़े हैं उनको हम घाती कर्म कहते हैं। ज्ञानावरणीय जो हमारे ज्ञान को रोक रहा है, दर्शनावरणीय जो हमारे सम्यक्त्व को रोक रहा है, श्रद्धा को रोक रहा है, अंतराय, अंतराय है ही वो बाधा, मोहनीय कर्म का खेल है। लेकिन आप ये देखिए, घाती में एक ही कर्म महत्वपूर्ण है, उसका नाम है मोहनीय कर्म। क्योंकि मोहनीय कर्म के क्षय होते ही, मोहनीय कर्म के नष्ट होते ही तीनों कर्म अपने आप खत्म हो जाते हैं। जहां मोहनीय कर्म खत्म हुआ, ज्ञानावरणीय भी जाएगा, नियम ना नियम से। और सबसे पहले मोहनीय कर्म ही बंधता है और सबसे पहले मोहनीय कर्म ही टूटता है।
सबसे पहले कर्म बंधने वाला मोहनीय ही कर्म है। सबसे पहले बंधता भी यही है, सबसे पहले टूटता भी यही है। मोहनीय कर्म अगर नष्ट हो गया तो ज्ञानावरणीय, दर्शनावरणीय और अंतराय कर्म अपने आप खत्म हो जाएंगे। मोहनीय कर्म के क्षय होते ही केवल ज्ञान हो जाता है, बस आत्मा अपने स्वरूप में आ जाता है, आत्मा अरिहंत अवस्था में आ जाता है। हमें अरिहंत बनने से कोई कर्म रोकता है तो उसका नाम है मोहनीय कर्म, और अरिहंत को सिद्ध बनने से कोई कर्म रोकता है तो उसका नाम है आयुष्य कर्म। अरिहंत जब तक सिद्ध नहीं बनता, जब तक आयुष्य कर्म बाकी है उसका, वो सिद्ध अवस्था में नहीं जाता। तो आप ये देखिए, घाती कर्मों में मोहनीय कर्म प्रबल है और अघाती कर्मों में आयुष्य कर्म। आयुष्य कर्म के जाते ही, आयुष्य कर्म के नष्ट होते ही नाम भी गया, वेदनीय कर्म भी गया और गोत्र कर्म भी गया। नाम, वेदनीय, गोत्र। हमारा नाम, हमारा गोत्र, हमारा वेदना, साता वेदनीय या साता वेदनीय दोनों है। उसमें सुख भी है दुख भी है, दोनों है। उसको वेदनीय कर्म कहते हैं। साता वेदनीय और असाता वेदनीय। साता वेदनीय में सुख आ जाते हैं, असाता वेदनीय में दुख आ जाते हैं। तो साता वेदनीय, असाता वेदनीय, ये जितने वेदनीय कर्म है, नाम कर्म है, आपकी ऊंच नीच है, इज्जत बढ़ाई है, नीच अपनाई है, जो भी सम्मान है, अपमान है, जो भी कुछ है, आपकी प्रसिद्धि है, अप्रसिद्धि है, आपकी ऊंचाई नीचाई है, गोत्र है, आपका बॉडी का स्ट्रक्चर है, आप काले हैं गोरे हैं, ये जितनी भी आपकी बाहर की पहचान है, शरीर की पहचान है, ये किसकी मोहताज है? आयुष कर्म की। तो आप भूल जाओ इस बात को, ये आयुष कर्म जब तक इजाजत देगा तभी तक आप यहां पर आओगे, समायिक करोगे, मैं भी Pravachan करूंगा, मैं भी इस बाने में ramnik muni के नाम से रहूंगा। जिस दिन आयुष्य कर्म खत्म, सारी पहचान खत्म हो जाएगी, अब कुछ नहीं रहने वाला। इसलिए कहते हैं बोसरामी, तू अकड़ किस बात पे रहा है, क्यों झंझट में पड़ा हुआ है? ये बोसरामी शब्द इतना मजबूत है, कहीं से भी पकड़ लो आप। कभी कभी समायिक करते समय जरूर चिंतन किया करो आप, क्योंकि आधा समय तो आप समायिक के अंदर आना पूर्वी पढ़ने में लगा देते हो, भक्तामर पढ़ने में लगा देते हो, अपने आप को इतना बिजी रख लेते हो, तुम्हें अपनी होश ही नहीं आ पाता। आपके 48 मिनट पूरे और बस 10 मन के 10 वचन के 12 काय के 32 दोष में कोई दोष लगे तस्मिच्छामि दुक्कड़म, यूं करें तस्मिच्छामि दुक्कड़म, जैसे पता नहीं कोई बोझ उतार दिया हो तुमने। समाय को बोसराने में जितना तुम्हें आनंद आवे, देखा करो, ताजगी देखा करो आप। समायिक जब तक नहीं आवे, और समय मुझे ऐसे लगता है जैसे मुझे वो दिन याद आते हैं। बताऊं कौन से दिन याद दिलाता हूं। स्कूल के अंदर है ना, पहले अब होती है, बजती है नहीं बजती मुझे नहीं मालूम, पहले स्कूल में 3 घंटियां बजा करती थी। एक स्कूल लगने की, और एक मध्यान्ह की छुट्टी की, और एक पूरी छुट्टी की। तो तुमने कभी चेक किया अपने आप को? पहली घंटी बजती थी, चलो भाई चलो बैठना पड़ा, ये एक्शन थे भाई। मैंने तो ज्यादा स्कूल में गया नहीं, लेकिन बच्चों को देखता रहता हूं कभी कभी। फिर थोड़ी सी खुशी मिलती है जब बीच की मध्यान्ह की छुट्टी, यार कम से कम दोस्तों से मिलेंगे, कुछ खाएंगे, कुछ पिएंगे, बोलेंगे, चलेंगे, बतलाएंगे, और मास्टर से पिंडा छुटेगा। ये तुम सोच लो। लेकिन जब ओए होए आखिरी घंटी बजती थी, उस समय मालूम है बच्चे किताबों को बस्तों में ठूंसा करते थे फटाफट, ये भी लगाते नहीं थे। और जब आना हो एक एक, हाँ भाई लगा रहे हैं, हुर्रा, ये क्या खुशियां मनाते हो। मुझे तो कभी कभी ऐसा भी लगता है, ये जब तुम यहाँ जब Pravachan जब पूरा होता है ना, Mangalpath होता है उपाध्याय, यार चल यार पंगे हो गया खत्म, अब चलते हैं भागते हैं, मथे बंदा में आ रहे हैं, मथे बंदा में, मतलब तुम्हारे चेहरे, मतलब यहां से जाते वक्त थानक को बोसराते वक्त तो बड़ा अच्छा लगता तुम्हें। तो यही चीज सोचना है। ये समाज के अंदर तुमने कभी चिंतन नहीं किया कि मैं कितना बोझ लेकर के बैठी हूं या बैठा हूं, मैं कितने अहंकार लेकर के बैठा हूं या बैठी हूं। और ये बोझ किसी और का दिया हुआ नहीं है। हाँ, ये बोझ हमने खुद ही लिया हुआ है। हाँ, ये तुमने, ये सब अपनी अपनी मन की बात है कि उसने मुझे परेशान कर रखा है, उसने मुझे परेशान कर रखा है। अरे भैया, परेशान होने का जिम्मा तुमने ले रखा है, इसलिए परेशान कर रखा है। इस दुनिया में कोई किसी को परेशान नहीं कर सकता। हमने डिसाइड कर रखा है अगर इसने ये किया तो मैं बर्दाश्त, ये प्रॉब्लम तुम्हारी है। क्योंकि भगवान महावीर ने कहा कि तुम दूसरे को तो बदल नहीं सकते, तुम कर्मों को बदल नहीं सकते, तुम परिस्थिति को बदल नहीं सकते। अगर कुछ बदल सकते हो तो अपनी मनस्थिति को बदल।
बोस्रामी जब ये मजबूत होती है ना, तो फिर शरणम पवज्जामि, फिर हम अरिहंतों की शरण ग्रहण करते हैं। वही मैंने बतलाया था, कल भी बतला रहा था कि शरणम पवज्जामि, अरिहंते शरणम पवज्जामि, सिद्धे शरणम। इसका मतलब क्या बताना जरा। मैं अरिहंत की शरण ग्रहण करता हूं, ग्रहण करता हूं, या उनकी शरण में प्रवृत्त होता हूं, संचरित होता हूं। मैं अरिहंत की शरण में जाता हूं, मैं सिद्धों की शरण में जाता हूं, मैं संत की शरण में जाता हूं, मैं जिन प्रज्ञप्त धर्म की शरण स्वीकार करता हूं। पवज्जामी, क्या जबरदस्त है, क्योंकि इनकी शरण तब ग्रहण कर पाओगे जब खोपड़ी सही होगी आपकी, और खोपड़ी जब सही होगी जब इससे कनेक्शन कटेगा आपका। मैं सच बतलाऊं आपको थोड़ा, हमारे यहां मैं जब पढ़ रहा था ना, मैं सनातन परंपरा का एक काल परंपरा पढ़ रहा था। जैसे हमारे यहाँ आरों की परंपरा है, पहला आरा, दूसरा आरा, तीसरा आरा, चौथा आरा, पांचवा आरा, छठा आरा। तो वहां युग चलता है, वहां आरा नहीं चलता, वहां युग चलता है। जैसे सतयुग है, त्रेता युग है, द्वापर युग है, कल युग है, ये चलते हैं वहां पर। वहां युग चलता है। हमारे यहाँ आरा, आरा यानी चक्र, कुछ भी समझ लो, ये चक्र है, संसार चक्र है, इसको काल चक्र भी कहते हैं। ये समय का पहिया भी है, समय का पहिया भी है। और हमारे यहाँ इसका नाम भी रखा हुआ है, अवसर्पणी काल, उत्सर्पणी काल। और इसकी उपमा कहीं ना कहीं सांप से देकर के रखी है, और कुछ नहीं है, कोई एग्जाम्पल के तौर पर रखा है, और कोई विशेष बात नहीं है। सर्पणी से जोड़ा है, सांप से जोड़ा है, अवसर्पणी और उत्सर्पणी। सर्पणी का मतलब क्या है? सांप का आपने क्लेवर देखा हो, सांप की अगर आपने बॉडी देखी हो तो मुंह से बड़ा होता है, पूंछ से बहुत पतला होता है, पूंछ से बहुत पतला होता है वो। तो हम जिस युग में हैं, इस युग का नाम है अवसर्पणी काल। अवसर्पणी काल का मतलब है मुंह से लेकर पूंछ तक आ रहे हैं हम, मुंह से लेकर पूंछ तक आ रहे हैं। इसको हम यूं भी कह सकते हैं, सुखमा सुखमा से लेकर हम दुखमा दुखमा तक जाएंगे। फिलहाल इस समय दुखमा है। ये पांचवा आरा कौन सा है? दुखमा है। छठा आरा दुखमा दुखमा है। तो ऊपर से नीचे आना, यानी मुंह से पूंछ तक आना। पूंछ बड़ी पतली है, यानी जहां सुख का नाम निशान ही खत्म हो जाए, दिखाई ना दे, क्योंकि आदमी सांप का मुंह जल्दी दिखाई देता है, पूंछ नहीं दिखाई देती, इतनी पतली होती है वो। तो वहां एक मैं काल परंपरा पढ़ रहा था, वहां पहली बार मुझको ऐसा महसूस हुआ, ये सुख दुख की जो चर्चा है, इसका कनेक्शन कहीं ना कहीं आपके माइंड से जुड़ा हुआ है, आपकी मनस्थिति से जुड़ा हुआ है। समय बदलता है तो समय के साथ साथ व्यक्ति का दिमाग भी बदल जाता है। दिमाग का मतलब उसकी सोच बदल जाती है, उसकी बॉडी का, और उस सोच के अनुसार उसकी बॉडी का स्ट्रक्चर भी बदलता चला जाता है, क्योंकि सब कुछ काम करता ही है, दिमाग काम करता रहता है, बॉडी का स्ट्रक्चर भी चेंज होता चला जाता है। हमारे शरीर के अंदर जितने रोग है ना, उन रोगों का कनेक्शन डायरेक्ट हमारे मन से है। मन का संबंध मोहनीय कर्म से है, और मोहनीय कर्म का संबंध कहीं ना कहीं पुण्य और पाप से जुड़ता चला जाता है, तो उसके परिणाम वहां तक पहुंच जाते हैं। मेरे कहने का भाव यह है, युग के अनुसार व्यक्ति का दिमाग चेंज होता रहता है। तो मैं वो ये कहना चाहते हैं कि हमारे पास इस शरीर के अंदर भगवान भी है और इसी शरीर के अंदर शैतान भी है। अब भगवान किसका प्रतीक है और शैतान कौन है हमारे अंदर? हमारा दिमाग शैतान है, राइट, इसको आप स्वीकार कीजिएगा। हमारा दिमाग, और ये तुम लोग भी कहते हो, खाली दिमाग शैतान का घर, खाली दिमाग शैतान का घर, माने दिमाग को शैतान कहा है, क्योंकि जितनी भी षड्यंत्र रचता है ये दिमाग रचता है, दिल कभी षड्यंत्र नहीं रचता। दिल जो है ये परमात्मा है, ये भगवान का घर है। दिमाग शैतान का घर है तो दिल भगवान का घर है। इसको हम मन मंदिर भी बोलते हैं। मन का मतलब हार्ट है। और मैंने इसको कई जगह चेक करने की कोशिश की। अगर हम इंग्लिश के शब्द में भी जाते तो आपने देखा होगा दिमाग को माइंड कहते हैं। क्या कहते हैं? माइंड कहते हैं। दिल को क्या कहते हैं? हार्ट कहते हैं। तो पहली बात तो ये पता लग गया कि हार्ट अलग है और माइंड अलग है। और आपने एक चीज और चेक की होगी, माइंड को मनी शब्द से जोड़ा है, मनी माइंडेड। जो आदमी पैसे के पीछे पागल रहता है उसको हम क्या बोलते हैं? भाई आदमी बड़ा मनी माइंडेड है।
पैसे के पीछे पागल है। मनी माइंडेड के लिए एक ही धुन रहती है। वो कहावतें आप सब सुनते भी हो, पढ़ते भी हो, बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपया। मतलब दिमाग पैसे के पीछे पागल रहता है, पैसे के अलावा उसे कुछ नजर ही नहीं आता। यहां तक कि बच्चे भी नजर नहीं आते, धर्म भी नजर नहीं आता, परिवार भी नजर नहीं, बस पागल हो जाता है धन के पीछे, दिन रात उसी के धुन में सवार हो जाता है, इकट्ठा करके अचानक मर जाता, खेल खत्म। तो माइंड के साथ मनी शब्द जोड़ा है, मनी माइंडेड, लेकिन हार्ट के साथ मनी शब्द का प्रयोग नहीं किया। हार्ट के साथ किस शब्द का प्रयोग किया? काइंड, काइंड, काइंड हार्टेड। किसी दयालु व्यक्ति को हम क्या बोलते हैं? काइंड हार्टेड। भाई बड़ा काइंड हार्टेड है, बड़ा दयालु है, यानी दया को दिल से जोड़ा, दौलत को दिमाग से जोड़ा। अब ये फिक्रे बन गए, दया दिल से जुड़ी है, दौलत दिमाग से जुड़ी है। दिमाग कभी भी बोसरामी की भाषा नहीं जानता, बोसरामी की भाषा दिमाग जानता ही नहीं। ये दिल ही है जो बोसरामी की, किसके लिए क्या कर दूं, है ना। कोई एक अनजान आदमी नदी में डूब रहा है और एक अनजान आदमी वहां से निकल रहा है, डूबने वाले व्यक्ति से जाने वाले व्यक्ति का कोई संबंध नहीं, लेकिन उसने पुकारा मुझे बचाओ, मुझे बचाओ, और उसकी आवाज सुनते ही एकदम छलांग लगा दी। ये भी नहीं सोचा कि कहीं मैं ना डूब जाऊं, क्योंकि ये सोचने वाला कौन है? ये दिमाग है। दिमाग ने अगर एक बार भी कह दिया तो भाई तू कहीं डूब तो नहीं जाएगा, बताओ, जिसमें ये बात आएगी कहीं तू डूब तो नहीं जाएगा, वो छलांग लगा पाएगा? वो जो छलांग लगाई है वो दिल की ताकत है, वो हार्ट की पावर है, वो हृदय की शक्ति है और किसी की शक्ति नहीं है। तो काइंड हार्टेड दयालु के लिए कहा है, ये ऐसे नहीं कहा। और चीज देखिए आप, हार्ट के लिए और माइंड के लिए, माइंड को वाइज भी बोलते हैं, वाइज है ना, माइंड भी बोलते हैं, वाइज भी बोलते हैं। और इन शब्द के आगे आपने देखा होगा एक शब्द और जोड़ते हैं, रिवाइज। और माइंड के साथ रिमाइंड, रिमाइंड यानी याद दिलाना, रिवाइज यानी दोहराना। याद दिलाना पड़ता है, दोहराना पड़ता है, जताना पड़ता है, बतलाना पड़ता है, दिखाना पड़ता है। और एक चीज आपने ये पाठ याद कर लिए हैं, ये आपने याद कर लिए हैं, यानी आपने स्मृति का कोष में डाल लिया है, लेकिन आपको इसको हमेशा तरोताजा रखने के लिए क्या करना पड़ता है?
रिवाइज करना पड़ता है, रिवाइज करना पड़ता है। रिवाइज करते रहोगे तो ठीक रहोगे। और कोई भी आदमी आपको बार बार मिलता रहेगा, आता रहेगा, आप उसको याद रखते रहोगे। लेकिन यह है वाइज और माइंड का खेल है, लेकिन हार्ट के लिए एक शब्द का प्रयोग हुआ है, रियलाइज। दिल क्या करता है? रियलाइज करता है। रियलाइज यानी महसूस करता है। और रियलाइज से ही रिलीजन बना है, रियलाइजेशन से ही रिलीजन बना है। ये जो धर्म जो बना है वो रियलाइजेशन से बना है। और जब आदमी स्वार्थ में नहीं होता उसी वक्त वो रिलीजियस होता है। जिस वक्त उसकी रियलाइजेशन हाई पावर की होती है, रियलाइजेशन जब ऊंची स्थिति का होता है, तो उस वक्त व्यक्ति स्वार्थी नहीं होता। ये कमाल किसका है? हार्ट का है। और ये समायिक हार्ट से कनेक्टेड है, लेकिन आप लोगों ने इसको कहीं ना कहीं माइंड से कनेक्टेड कर लिया। तो मैं कह रहा था युग की चर्चा कि सतयुग क्या था, त्रेता युग कैसा था, द्वापर युग कैसा है, कलयुग कैसा है। तो एक चर्चा बतला रहा हूं, आपके समझ में आए तो अच्छा है, लेकिन कनेक्शन इसी के साथ जुड़ा हुआ है कि सतयुग किसको कहते थे। सतयुग उसको कहते थे जहां राक्षस या असुर अपने लोक में रहते थे। दो ही लोक थे पहले, पाताल लोक और देवलोक, असुर लोक और देवलोक। उनके हिसाब से मैं सनातन परंपरा से बोल रहा हूं, वैदिक परंपरा की मान्यता को आगे लेकर के चल रहा हूं। पाताल लोक राक्षसों का लोक है, जहां राक्षस रहे पाताल लोक, जहां देवता रहे देवलोक, देवलोक ऊपर राक्षस। कहते कि पहले देवता अपने लोक में रहते थे, राक्षस अपने लोक में रहते थे, बस दोनों में कोई मेल जोल नहीं था। वो सतयुग था, सब अपने अपने लोक में रहते थे। फिर आ गया त्रेता युग। त्रेता युग में यह हुआ कि देवता और राक्षस एक ही लोक में आ गए। हाँ, एक ही लोक में आ गए, वो है त्रेता युग, जब राक्षस और देवता एक ही लोक में। जैसे इसी धरती पर राम भी हुआ और इसी धरती पर रावण भी हुआ, एक ही लोक में हो गए, है ना। ये त्रेता युग की बात बता रहा हूं। द्वापर युग में क्या हुआ? अब देवता और राक्षस एक ही परिवार में आ गए।
एक ही परिवार में, ये महाभारत का युग है, है ना, ये भगवान नेमिनाथ का जमाना हो गया, है ना, राम का जमाना मुनि सुब्रत का समय का है। और जब जमाना नीचे तक पहुंचने लगा तो द्वापर युग में श्री कृष्ण जी आए या भगवान हमारे नेमिनाथ आए, तो उस वक्त महाभारत आया। तो महाभारत के अंदर क्या हुआ, एक ही परिवार में देवता भी थे और एक ही परिवार में राक्षस भी थे। वो था द्वापर युग, अब है कलयुग। हाँ, देखो कहां से सतयुग में सब अपने अपने लोक में, त्रेता युग में एक ही लोक में, द्वापर युग में एक ही परिवार में, और कलयुग में एक ही शरीर में। हाँ, एक ही शरीर में राक्षस भी आ गया और देवता भी आ गया। तो बताऊं, ये जब स्वार्थ में आते हो तो तुम राक्षस बन जाते हो, और जब तुम बोसरामी यानी समायिक में आते हो उस वक्त तुम देवता बन जाते हो। ये समायिक हमको क्या बनाती है? देवता बनाती है और देवलोक का रास्ता दिखाती है। जो बोसरा देगा यानी अपना कनेक्शन काटता चला जाएगा, अपना ममत्व घटाता चला जाएगा, अपनी ममता को छोड़ता चला जाएगा, और इस संसार से रिश्ता जितना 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 हो सके जल्दी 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 तोड़ता चला जाए। और मत तोड़ो पर लेकिन मन का संपर्क तोड़ना शुरू करो। मन का संपर्क, एक चीज जरूर दोहराया करो, मुझे एक ना एक दिन यहां से जाना है, मुझे नहीं रहना है यहां पर। ये चीजें जब लड़ाने के भाव आए, लड़ने के भाव आए, ये भाव अगर आ जाए लड़ाई बंद हो जाएगी। इस समय को उस स्थिति तक लेकर जाने की कोशिश कीजिए आप। सच कहता हूं, अगर ये स्थिति आ जाएगी फिर समाज में पदों के लिए लड़ाई होएगी क्या? फिर ये अमीर है, ये गरीब है, ये भाव आएंगे क्या? और ये सब बीमारियां तुम्हारे में भी है, ये बीमारियां हमारे में भी है। इसलिए कहते हैं कि इस युग का कहीं प्रभाव हम सब पर पड़ा हुआ है, और ये इसलिए समायिक एक बहुत बड़ी औषधि है, इसके निकट जाइए आप। समय हुआ आपका। वीर नाम के हेरे मोती, गुरु नाम के हेरे मोती, मैं बिखराऊं गली गली, ले लो रे कोई राम का प्यारा, शोर मचाऊं गली गली। ले लो रे कोई गुरु का प्यारा, शोर मचाऊं। जिसने ये सब मोती लूटे वो तो माला माल हुए।
दौलत के जो बने पुजारी, आखिर वो कंगाल हुए। हो दौलत के जो बने पुजारी, आखिर वो कंगाल हुए। सोना चांदी वालों सुन लो, लोहे कपड़े वालों सुन लो, अरे हो जरी वालों सुन लो, अरे लुधियाना वालों सुन लो, बात सुनाऊं खरी खरी, ले लो रे कोई राम का प्यारा, शोर मचाऊं गली गली। ले लो रे कोई गुरु का प्यारा, शोर मचाऊं गली गली। हो शोर मचाऊं गली गली, शोर मचाऊं गली गली, शोर मचाऊं गली गली।